Hello students, welcome to Aarti education world. Dear students, इस वीडियो के अंदर हम आपकी नाइन्थ क्लास की सामाजिक विज्ञान विषय की worksheet नंबर 33 करेंगे, जिसकी डेट है 19 सितंबर 2020। बच्चों, लोकतांत्रिक राजनीति में हम पढ़ रहे थे चुनावी राजनीति, और चुनावी राजनीति में हमने चुनाव के बारे में पिछली worksheet में कुछ जाना था। अब इस worksheet में जो आपकी worksheet नंबर 33 है, इसमें हम जानेंगे भारत में चुनाव क्यों लोकतांत्रिक हैं, क्यों बनाया हुआ है चुनावों को लोकतांत्रिक। इस प्रश्न का उत्तर इस worksheet में हम ढूंढने की कोशिश करते हैं। चलो, हम अक्सर चुनाव में गड़बड़ियों की खबर सुनते हैं। हाँ सुनते हैं, कभी भी चुनाव होते हैं कि वहाँ पे ये हो गया है, जैसे किस तरह की गड़बड़ी, जैसे फर्जी नाम से कोई वोट डाल दे, कई पार्टियों द्वारा बड़े पैमाने पर धन खर्च करना कि इसने बहुत पैसा लगाया है चुनाव में, इस तरीके से आप समझते हो ना। मतदान के दिन मतदान मतदाताओं को कई लोग डराते भी हैं कि ऐसा नहीं करोगे तो वैसा हो जाएगा, वैसा नहीं होगा तो वैसा होगा। ये कई लोभ भी देते हैं कि लालच देते हैं कि अगर तुम वोट दोगे तो हम तुम्हारा ये कर देंगे। ये सब शासक दल द्वारा सरकारी सुविधाओं और अधिकारियों का दुरुपयोग करना। और जो कई बार क्या होता है, जो शासक होता है, जो उस जगह पे मतलब जो भी रूल कर रहा है या कोई भी नेता है, तो जो उनकी सरकारी सुविधाएं मिली हैं या अधिकारी जो उनके अंडर काम करते हैं वो उनका प्रयोग करने की कोशिश करते हैं। इस तरीके से कई चीज़ें होती हैं गड़बड़ी चुनाव में। जब हम इस प्रकार की खबरें सुनते हैं तो हमें बहुत दुख महसूस होता है, परंतु ये ज़रूरी नहीं कि गड़बड़ियाँ इतनी बड़ी हों कि चुनाव का उद्देश्य ही खत्म हो जाए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि चुनाव इतना बड़ा है और गड़बड़ियाँ इतनी ज़्यादा हैं कि उससे इसमें कुछ इफेक्ट पड़ गया हो। अब सोचने की बात तो ये है कि क्या कोई पार्टी बिना जन जन समर्थन के चुनाव में सिर्फ चुनावी धांधली के सहारे ही जीत कर सत्ता में आ सकती है? लगता है आपको ऐसे कि अगर किसी पार्टी ने मतलब उसको लोगों ने वोट नहीं दिया और उसने गड़बड़ी करी और वो जीत गई, ऐसा हो सकता है क्या? चलिए देखते हैं। स्वतंत्र चुनाव आयोग हमारे देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए राष्ट्रपति द्वारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त आयुक्त की नियुक्ति करी जाती है। एक मतलब जिससे जो चुनाव है वो स्वतंत्र रूप से हो सके, वो फ्री बॉडी है और निष्पक्ष हो सके कि किसी में कोई किसी का फेवर ना ले सके। इस वजह से ही मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति होती है। इससे चुनाव के नतीजे आने तक की पूरी प्रक्रिया आती है, मतलब इसकी पूरा जानता है कि किस तरीके से, सॉरी, इसे न्यायालय के समान आज़ादी, जैसे हमारे न्यायालय को आज़ादी प्राप्त है उसी तरीके से इसे भी पूरी फ्रीडम है, यानी इसके कार्य में बाहरी हस्तक्षेप नहीं होता, कोई इसको इंटरफेयर नहीं कर सकता कि आपको ऐसे करना है वैसे करना है। ये स्वतंत्र है, ना ये उसके प्रेशर में आता है जिसकी सरकार है, ना ये उसके प्रेशर में आता है जो सरकार से बाहर है। इसके कार्यों में चुनाव की सूचना जारी करने से चुनाव के नतीजे आने तक की पूरी प्रक्रिया आती है। मतलब जब से चुनाव की सूचना आई है कि चुनाव जब होने हैं, जब ये न्यूज़ आती है, तब से लेके जब चुनाव के रिजल्ट आउट नहीं हो जाते, जब किसी की सरकार बनने का रिजल्ट नहीं आ जाते, तब तक की इसमें पूरा का पूरा क्या देखता है, ये देखता है चुनाव आयुक्त। ये आदर्श चुनाव संहिता लागू करता है, जिसका उल्लंघन करने पर उम्मीदवार और पार्टियों को भी सजा दी जाती है। मतलब चुनाव आयोग क्या करता है, अगर आप सुनते होंगे कि चुनाव चुनाव आयोग ने उस पर ही बैन लगा दिया या उसको ये सजा दी है या इतना पैसा लेगा, वो किस लिए? क्योंकि कई लोग बढ़ चढ़ के या तो भाषण दे देते हैं, उल्टा सीधा बोल देते हैं किसी को, या फिर कुछ और भी कुछ भी अगर उन्हें लगता है कि जो सुना चुनावी संहिता है जो उन्होंने बना रखे हैं रूल रेगुलेशन, उसके कोई पार गया है तो उसको उसकी सज़ा दी जाती है। ये सरकारी मशीनरी का गलत इस्तेमाल करने से रोकता है, जो सरकारी मशीनरी है जिससे उसका गलत इस्तेमाल ना हो सके, इसलिए ये चुनाव आयोग बनाया गया है और इसलिए चुनाव आयुक्त की नियुक्ति होती है। चुनाव में लोगों की भागीदारी क्या है, अब देखते हैं। चुनाव में लोगों की भागीदारी भागीदारी का पता आमतौर पर इस बात से लगाया जाता है कि मतदान की योग्यता रखने वाले व्यक्तियों में से कितने प्रतिशत व्यक्तियों ने असल में वोट दिया। मतलब इससे ये पता चलता है, जब हम मान लो चुनाव हो रहा है और दस परसेंट लोग ही, दस प्रतिशत लोग ही चुनाव डा, वोट डालने गए, तो इससे पता चलता है कि लोग कितना भागीदारी कर रहे हैं, कितना नहीं कर रहे हैं। अगर अगर साठ परसेंट सत्तर परसेंट जाते हैं तो लोग बागों की ज़्यादा भागीदारी होती है, इससे पता चलता है। अगर चुनाव की प्रक्रिया स्वतंत्र और निष्पक्ष नहीं होगी तो लोग इसमें भागीदारी कर, करना जारी नहीं रखेंगे। अगर उन लोगों को लगेगा, हम लोगों को लगने लगेगा भाई ये स्वतंत्र नहीं है, हम किसी को भी वोट दे, दे के आए, जीतना तो वो ही है जो धांधली करेगा, तो क्या लोग वोट डालने जाएंगे? बिल्कुल भी नहीं जाएंगे। तो वोट डालने लोग भाग, भागीदारी इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होते हैं। अगर ये ऐसा नहीं होगा तो को क्यों जाएगा कोई वोट डालने, कोई भी नहीं जाएगा। साल दर साल चुनाव से संबंधित गतिविधियों में लोगों की भागीदारी बढ़ने से लोगों का चुनाव में विश्वास बढ़ रहा है। तो अब हर साल क्या होता है, थोड़ा थोड़ा परसेंटेज बढ़ता है कि पिछली बार पचपन परसेंट लोगों ने चुनाव में भागीदारी करी थी तो इस बार अट्ठावन करा है, तो इसका मतलब लोगों में उसके प्रति विश्वास बढ़ रहा है। इसका मतलब यही तो है, अगर कम होता तो लोगों को विश्वास नहीं रहा। चलो अब देखते हैं चुनावी नतीजों को स्वीकारना, इसमें क्या है। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव का एक पैमाना ये भी है, अगर चुनाव निष्पक्ष नहीं होते तो हमेशा ताकतवर पार्टी शासक बनी रहती रह सकती थी। मतलब अगर चुनाव आपको लगता है ऐसा कि चुनाव निष्पक्ष नहीं होते, मतलब जो धांधली करता है उसका हो जाता है, तो फिर तो एक पार्टी की सरकार रहे, दूसरी पार्टी आएगी नहीं, वो आने ही नहीं देगी धांधली करके, गड़बड़ करके। तो इसका मतलब अगर वहाँ पे सरकार बदल रही है, इसका मतलब स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव हो रहे हैं।
परंतु कुछ एक अपवादों को छोड़कर अब अक्सर हारी हुई पार्टी भी चुनाव के नतीजों को जनादेश मानकर स्वीकार कर लेती है। लेकिन अगर किसी चीज़ों को छोड़ दें तो अब क्या होता है, जो हारी हुई पार्टी होती है वो भी चुनाव को जो नतीजे आते हैं उसको मान लेती है कि भाई जनता का आदेश है, जैसे जनता बोलेगी वैसे करेंगे, अगर उन्होंने इसे हमें इतनी सीट दी है तो हम इतनी सीट पे तैयार हैं। चलिए अब देखते हैं स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की चुनौतियाँ क्या क्या हैं, कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने हैं उसके लिए क्या चैलेंजेस सामने आते हैं, कैसे उनको किन चीज़ों को फेस करके आगे बढ़ना होता है। देख तो देखो, सबसे पहले तो बड़ी पार्टी की तुलना में छोटे दल और निर्दलीय उम्मीदवारों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है, है ना। बड़ी पार्टी तो पता है उन्हें कैसे होना है, क्या होना है, क्या नहीं होना, लेकिन जो छोटे दल है और निर्दलीय उम्मीदवार उन्हें कई परेशानी आती है। अक्सर चुनाव में कोई ढंग का विकल्प नहीं होता। कई बार क्या होते हैं, सारे उम्मीदवार ऐसे होते हैं जो हमारे पास, हम ये नहीं समझ में आता कि किसको वोट दें, क्योंकि कोई भी हमें ऐसा नहीं लगता कि कोई भी हमारे जो इस हमारे एरिया के लायक जिसको हम वोट करें वो उसके लायक है। चुनावों में आवश्यकता से अधिक धन का प्रयोग, और ऐसा होता है आजकल कि लोग क्या करते हैं, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाते हैं, लोगों को खाने की चीज़ें खिलाते हैं। कई लोग उस दिन तक होटल नहीं बंद करते, खाना ही खिलाते रहते हैं कि जिससे उस धन से, उस धन के प्रभाव में आकर लोग हमें वोट दे दें। तो ये भी हमें जो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव को कंडक्ट कराने में ये भी एक बाधा है, ये सब बाधा है, ये चुनौतियाँ आती हैं लोग उसके सामने, चुनाव आयोग के सामने या चुनाव कराने के सामने। आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतारना, और ये भी है कि कई लोग क्या होते हैं, उनके ऊपर केस चल रहे होते हैं और उनको चुनावी मैदान में उतार दिया जाता है। लोग डर के मारे, भैया ये तो बदमाश है, अगर हम इसको नहीं डालेंगे ये पता नहीं क्या कर देगा, तो उससे भी दिक्कत होती है और ये अपनी मनमानी करते हैं। तो ये सब चीज़ें, टिकट बंटवारे में रिश्तेदारी निभाना, और कई पार्टी क्या, क्या करती है, जब टिकट देना होता है वो जो कैंडिडेट होता है, जो उम्मीदवार होता है, उसकी योग्यता को नहीं देखते कि वो कितना योग्य है, कितना पढ़ा लिखा है, कितने अच्छे से चीज़ों को हैंडल कर सकता है, क्या लोगों में उसकी कितनी मतलब साख है, कितना लोग उसे पसंद करते हैं। वो क्या देखते हैं कि मेरा बेटा है, भाई है, चाचा है, भतीजा है, ये सब देख के क्या करते हैं, टिकट दे देते हैं। तो इससे भी दिक्कत आती है। ठीक है बच्चों, ये थी इसकी चुनौतियाँ। अब देख लेते हैं इन्होंने हमसे क्या क्वेश्चन किए हैं, उनका आंसर करते हैं। स्वतंत्र चुनाव आयोग के क्या-क्या कार्य हैं लिखिए। तो हम इसका आंसर बच्चों इस तरीके से लिखेंगे। स्वतंत्र चुनाव आयोग के कार्यों में आता है चुनाव की सूचना जारी करना, चुनाव के नतीजे आने तक की पूरी पूरी प्रक्रिया आती है। ये आदर्श चुनाव संहिता लागू करता है, ये सरकारी मशीनरी का गलत इस्तेमाल करने से रोकता है। ठीक है, ये आप इसके आंसर लिख देंगे, एकदम परफेक्ट आंसर। आप देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है, अपनी समझ के अनुसार चुनाव में होने वाली गड़बड़ियों को रोकने के उपाय बताइए। जो हमें लगता है कि इस तरीके से किस तरीके से हम गड़बड़ियों को रोक सकते हैं। तो बच्चों इसका आंसर आप इस तरीके से लिखें, हमारी समझ से या मेरी समझ से चुनाव में गड़बड़ियां रोकने के लिए चुनाव आयोग, राजनीतिक पार्टियां और जनता तीनों को ही अपनी जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी, क्योंकि तीनों की ही जिम्मेदारी है निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए। चुनाव में होने वाली गड़बड़ियों को रोकने के लिए आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों को रोकना चाहिए, जिनके ऊपर कोई केस चल रहे हैं, अपराधी हैं जो, उनको नहीं देना चाहिए टिकट। चुनाव क्षेत्र के उम्मीदवारों की शैक्षिक योग्यताएं निर्धारित करनी चाहिए कि उनमें इतने पढ़े लिखे होने ही चाहिए, वरना क्या होता है, कोई बिल्कुल भी नहीं पढ़ा वो भी खड़ा हो जाता है। और जो व्यक्ति निष्पक्ष चुनाव में होने होने चुनाव में होने में बाधा डाले उसे अगले अगले पाँच या दस सालों के लिए उसकी योग्यता रद्द करनी देनी चाहिए कि अब एक दो चुनाव आप लड़ नहीं पाओगे, तो लोग जो उम्मीदवार हैं फिर डरेंगे गलत काम करने से। तो हमारी समझ से तो ये है। ठीक है बच्चों, चलिए अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या है। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, आपको क्या लगता है कि चुनाव में लोगों की भागीदारी होना जरूरी है, स्पष्ट कीजिए। तो आप इसका आंसर बच्चों इस तरीके से लिख सकते हैं, चुनाव में लोगों की भागीदारी होना अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि जितने अधिक लोग चुनाव में हिस्सा लेंगे उतना ही जनतंत्र मजबूत होगा तथा लोगों की पसंद के उम्मीदवार चुने जाएंगे, जिससे समाज की उन्नति के लिए कार्य किए जाएंगे। ठीक है, चलिए अब देखते हैं चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, आपके अनुसार स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की क्या चुन की चुनौतियां कौन सी हैं। तो अभी तो पढ़ी हमने, वही हैं भाई। हमारे अनुसार निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव की चुनौतियां निम्नलिखित हैं। बच्चों आप हमारे या मेरे कुछ भी कर सकते हैं। अक्सर चुनाव में कोई ढंग का विकल्प न होना, ये भी चुनौती है। चुनाव में आवश्यकता से ज़्यादा क्या करना, धन का प्रयोग करना, दूसरा ये हो गया। तीसरा ये है आपका आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतारना, बड़ी पार्टियों की तुलना में छोटे दलों और निर्दलीय उम्मीदवारों को कई परेशानियों का सामना करना, टिकट बंटवारे में रिश्तेदारी निभाना। तो ये हैं जो हमारे निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव की चुनौतियां हैं। बच्चों ये थी आज की आपकी worksheet नंबर 33। अगर आपको वीडियो से हेल्प मिली है तो वीडियो को like भी कर दिया करो। अगर अभी तक like नहीं करी है तो प्लीज़ like करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, जिससे उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। बच्चों नोटिफिकेशन बेल जरूर जब दबा लिया करो, जिससे जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आए और आप मेरी वीडियो देख पाएँ। Thank you बच्चों।